Good evening, this is doctor Rakesh Jain. आज हम ऑटिज़्म के कॉज और मैनेजमेंट के बारे में बात करेंगे। लास्ट एपिसोड में हमने ऑटिज़्म का ओवरऑल डिस्कशन किया था कि ऑटिज़्म क्या होता है, कैसे उसको पहचानें और क्या स्क्रीनिंग टेस्ट हमें करने चाहिए, जैसे एम चैट के बारे में मैंने बताया था। आज हम थोड़ा सा डिटेल में बात करेंगे कि कॉज क्या हैं ऑटिज़्म के और मैनेजमेंट में हमें क्या करना चाहिए, क्या कोई स्पेसिफिक दवाइयाँ हैं या आ, कोई स्पेसिफिक थेरेपीज़ हैं, खाने में कुछ करना चाहिए, घर में माहौल हम क्या करें, किस तरह से स्कूल में बच्चे की रिक्वायरमेंट होती हैं और उनके लिए क्या किया जा सकता है। तो अगली 10-15 मिनट में हम इन बातों के बारे में थोड़ी चर्चा करेंगे। उससे पहले मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको देना चाहूँगा। ये मानिए कि जैसे आपको बुखार है, बुखार का एग्जाम्पल मैं इसलिए दे रहा हूँ कि बहुत ही कॉमन चीज़ है और everybody is aware about it. आपको मान लीजिए चार पाँच दिन से बुखार है, काफ़ी तेज़ बुखार है, आप परेशान हैं बुखार से, आप डॉक्टर के पास जाते हैं इलाज कराने के लिए। तो डॉक्टर के दिमाग में दो चीज़ें चलती हैं। एक तो कि आपको बुखार से आराम कैसे दिलाया जाए, बुखार के साथ में जो आपको सर दर्द है, बॉडी पेन है, भूख नहीं लग रही है, तो उनके लिए डॉक्टर आपको कोई ना कोई दवाई, क्रोसिन है जैसे कॉम्बीफ्लेम है या और भी जो तरह की मेडिसिन आती हैं, वो डॉक्टर दवाई देगा ताकि आपको इमीडिएट कुछ रिलीफ मिले। दूसरा उसका जॉब होगा to find out the cause of this fever, कि बुखार किस कारण से है। सिंपल वायरस है, आज के टाइम में सिंपल वायरस तो नहीं बोल सकते because corona is not very simple, लेकिन अगर कोरोना को हम हटा दें तो मान लीजिए वायरल इन्फेक्शन है या कोई और है, जैसे गले में दर्द है, टॉन्सिलाइटिस है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, निमोनिया है बुखार का कारण, या यूरिन में इन्फेक्शन है, ऐसे बहुत सारे कारण होते हैं। तो मीनवाइल डॉक्टर जब आपको दवा दे रहा है बुखार को आराम करने के लिए, वो कुछ इन्वेस्टिगेशन भी कराता है to find out the cause, और अगर कारण हमें पता लग जाए तो उसके लिए एक स्पेसिफिक मेडिसिन दी जा सकती है, एंटीबायोटिक या जो भी रेलेवेंट मेडिसिन है। सिमिलरली ऑटिज़्म में भी ऐसे ही हैं, हम कॉज ढूंढने की कोशिश करते हैं, हालांकि कॉज मिलने की संभावना बहुत ज़्यादा नहीं होती है। करीब करीब आज के दिन जो मेडिकल साइंस ने काम किया है, ये मान के चलिए कि अप्रॉक्सीमेटली 25 से 30% बच्चों में हमें कॉज मिल जाता है, बाकियों में नहीं मिलता है। तो हमारा काम रहेगा कि जो ऑटिज़्म के सिम्टम्स हैं बच्चे को, जो बिहेवियरल प्रॉब्लम्स हो सकती हैं बच्चे को साथ में, hyper activity, aggressive behaviour, sleep problems, feeding problems, तो उनको हम बैठ के एनालाइज करते हैं और उसके लिए कुछ स्पेसिफिक थेरेपीज़ या मेडिसिन हम स्टार्ट करते हैं। हालांकि कोई ऐसी मेडिसिन अभी तक मार्केट में नहीं है जो हम बोलें कि हाँ सात दिन इंजेक्शन लगवाओ और बच्चा बिल्कुल हर तरह से ठीक हो जाएगा, लेकिन फिर भी हम प्रॉब्लम को अलग अलग तरी टीज आउट करके उसको डिटेल में समझ के उन स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स के लिए हम आ, कुछ ना कुछ आ, इलाज बता सकते हैं। दूसरा, हम इसका कारण ढूंढने के लिए इन्वेस्टिगेशन कराते हैं। तो कारण क्या हो सकते हैं ब्रीफली, एक तो कुछ बच्चों को जो है अंदरूनी मिर्गी होती है, कई बार देखने में दौरे नहीं लगते हैं। दौरे के बारे में हमने पहले भी बात की है, अगर कुछ उसके बारे में कोई कन्फ्यूजन है तो you can watch my previous videos. तो कई बार अंदरूनी दौरे होते हैं जो बाहर से नहीं दिखाई देते हैं। अगर हमें लगे कि बच्चा लेट्स से मान लीजिए डेढ़ साल, दो साल या तीन साल का बच्चा है, पहले थोड़ा बहुत बोलता था लेकिन अब उसने बोलना कम कर दिया है या धीरे धीरे बोलना बंद कर दिया है, तो ऐसे बच्चों में बड़ी स्ट्रांग पॉसिबिलिटी होती है कि अंदरूनी दौरे तो नहीं हैं। तो उसके लिए हमें ईईजी ही कराना पड़ेगा। There is no other way out to find it out if there are no clinical seizures. और ईईजी भी इसमें यूजली हम लंबा ईईजी कराते हैं, आधे पौने घंटे की ईईजी में कई बार नहीं पता लगता है। So we end up doing I mean prolong EEGs, दो से चार घंटे की ईईजी, और कई बार लॉजिस्टिकली वो पॉसिबल नहीं होता है तो हम ओवरनाइट ईईजी भी बच्चों में कर लेते हैं, जिससे हमें बच्चे का पूरा स्लीप पैटर्न समझ में आ जाता है, स्लीप वेव्स क्या रहती हैं, और उसमें अगर कोई एपिलेप्टिक डिस्चार्जेस हैं तो वो हमें मदद मिलती है उससे। अगर अंदरूनी दौरे हैं तो उसके लिए स्पेसिफिक दवा है जिसके देने से दौरे तो आ, में तो आराम मिलेगा ही, साथ में जो ऑटिज़्म के जो फीचर्स हैं उसमें भी हमें आराम देखने को मिलेगा। इसके अलावा और क्या कॉज होते हैं? आ, कुछ मेटाबॉलिक प्रॉब्लम्स होती हैं। अगर हमें कोई सिम्टम्स लगें कि बच्चे के यूरिन में कोई स्मेल है अजीब सी, या उसके पसीने में कोई स्मेल है, या कोई फैमिली में ऐसी हिस्ट्री है आ, आ, कि किसी सिबलिंग को प्रॉब्लम है, या फैमिली में कोई डेथ वगैरह हुई है जिसका कारण हमें नहीं मालूम, तो हम मेटाबॉलिक स्क्रीन करते हैं, जिसमें एक छोटी सी यूरिन की और ब्लड की जांच की जाती है, जो करीबन सौ मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स को स्क्रीन कर लेता है। It's a blanket screening basically, और उसमें अगर हमें कुछ मिलता है तो specifically we can seek the solution. और इसके अलावा क्या हो सकता है, आजकल जेनेटिक भी एक बहुत बड़ी ब्रांच है जो उभर के सामने आई है, और काफ़ी बच्चों में जब हम जेनेटिक टेस्ट कराते हैं तो हमें वो पॉजिटिव मिल जाते हैं। What does it mean? क्या ऑटिज़्म पूरा का पूरा जेनेटिक है, पेरेंट्स से आता है? It is not necessary. Genetic का मतलब ये नहीं है कि वो पेरेंट्स में कोई प्रॉब्लम है वहीं से आया है या ये आगे भी ट्रांसमिट करेगा। जेनेटिक का मतलब सिर्फ ये है कि डीएनए के लेवल पे कोई ना कोई प्रॉब्लम है। हो सकता है ये पीछे से आया हो, हो सकता है ये आगे भी ट्रांसफ़र हो जाए, हो सकता है ऐसा कुछ भी ना हो वो। और इसमें काफ़ी सारे जीन्स इन्वॉल्व होते हैं, तो वो जानने के बाद ही हम ये बता सकते हैं कि ये जो ऑटिज़्म है ये जेनेटिक है या नहीं है। जेनेटिक है तो उसके दूरगामी परिणाम क्या हो सकते हैं और क्या इसका कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट हम दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं। तो एक जेनेटिक हो जाता है। तो मोटा मोटा ये हैं। बाकी कुछ सिंड्रोम्स होते हैं, जैसे एंजलमैन सिंड्रोम है या फ्रेजाइल एक्स सिंड्रोम है, तो उसमें भी ये जेनेटिक लिंकेज रहता है। और there are some other features as well to identify those syndromes, उसकी डिटेल में हम लोग अभी नहीं जाएंगे। तो it could be part of the autistic spectrum symptoms.
तो ये कारण मोटे मोटे मैंने आपको बताया। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। एक्वायर्ड ऑटिज़म हो सकता है, सिंपली कई बार बच्चों को एपिलेप्सी, मिर्गी शुरू हो जाती है। मिर्गी काफ़ी अगर गंदे वाली मिर्गी हो तो उससे भी बिहेवियरल चेंजेस आ जाते हैं। कई बच्चे ऑटिज़म जैसा बिहेव करना शुरू कर देते हैं। सुनने में अगर प्रॉब्लम हो, अगर बच्चा ठीक से सुन नहीं पाता है या उसको हियरिंग इम्पेयरमेंट है, डेफनेस है, तो वो बच्चे भी काफ़ी बार ऑटिज्म ऑटिज़म जैसा बिहेव करते हैं। तो हमें एक हियरिंग टेस्ट ज़रूर कराना चाहिए अगर बच्चा समय से बोलना शुरू नहीं करता है। तो ये तो बात हुई कारणों की। उसके बाद हम क्या कर रहे हैं अगर बच्चे को ऑटिज़म है तो इमीडिएट रिलीफ में क्या कर सकते हैं? इमीडिएट के लिए there are certain therapies. वो डॉक्टर बच्चे को देखने के बाद ही बताएगा कि किस एज में और किस ज़रूरत के हिसाब से कौन कौन सी थेरेपीज़ अभी चाहिए हैं, और they will keep on changing with time. ऐसा नहीं है कि ऑक्यूपेशनल थेरेपी आपने अब शुरू कर दी तो आजीवन सेम थेरेपी चलेगी। It it's all dynamic world and things keep on changing with time. But जो कॉमनली थेरेपीज यूज होती हैं वो ऑक्यूपेशनल थेरेपी है, applied behaviour analysis, speech therapy, special education, psychological counselling अगर बच्चा थोड़ा सा बड़ा है तो, और most of the time, more than fifty percent time I would say, अगर बच्चा ऑटिस्टिक स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर पे है तो कहीं ना कहीं स्पेशल एजुकेशन की और स्पेशल स्कूल की भी आवश्यकता पड़ती है। उस केस में हम स्कूल से भी कांटेक्ट करते हैं, क्लास टीचर से भी बात करते हैं कि बच्चे का कैसे ध्यान रखना है, किस किस चीज़ में इसका इंटरेस्ट है, क्या चीज़ इसको ऑफ़र करनी है, क्या कम ऑफ़र करनी है, तो हम डायरेक्टली उनसे बात भी कर लेते हैं। तो ये सब थेरेपीज़ हैं। उसके बाद अगर सिम्टम्स बच्चे को हैं तो हम एक एक सिम्टम को अलग अलग लेते हैं। अगर एग्रेसिव बहुत है बच्चा, पाँच साल से ऊपर है, बहुत एग्रेशन है बच्चे के अंदर, तो हम एग्रेसिव बिहेवियर के लिए भी एक दवा होती है वो देते हैं। हाइपर एक्टिविटी के लिए दवा है वो दे सकते हैं। और स्लीपिंग प्रॉब्लम है तो उसके लिए भी मेलाटोनिन वगैरह काफ़ी मेडिसिन आती हैं जो अप्रोप्रिएटली यूज़ की जा सकती हैं। तो अगर बच्चे को ऑटिज़म है और उसके अलावा बहुत सारे फीचर्स हैं या उनमें से एक दो फीचर्स हैं जो आपको परेशान करते हैं तो अपने डॉक्टर से आप ज़रूर शेयर करें। <clears throat> ये मत सोचें कि अगर डॉक्टर ये बोल देता है कि ऑटिज़म का कोई इलाज नहीं है तो किसी भी चीज़ का इलाज नहीं है। जैसे मैंने पहले भी बताया, ऑटिज़म एक पूरी एक जो बीमारी की हम बात करें, बीमारी नहीं है वैसे ये, it's a kind of type of condition. तो कोई ऐसी दवा अभी तक हमारे पास नहीं है कि हम उसका एक कोर्स करा दें तो ये कंडीशन बिल्कुल बच्चा चेंज हो जाए। It's like a personality, we all have different personality, और किसी भी तरह से बच्चे की पर्सनैलिटी को पूरा का पूरा चेंज करना बड़ा मुश्किल होता है। तो टीज आउट करके हम अलग अलग तरह की कौन सी दवाइयाँ हैं वो दी जा सकती हैं to relieve the particular symptom associated with autism.
और इसके अलावा भी काफ़ी दवाइयाँ होती हैं, कुछ सप्लीमेंट्स होते हैं, अगर कोई डेफिशिएंसी हो तो उनको भी दिया जा सकता है। कुछ ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स हैं जिनका कुछ संदिग्ध रोल है, आ, कुछ केसेस में उससे फ़ायदा देखने को मिला है तो वो भी दिया जा सकता है। और आ, दूसरा, हमें डाइट के बारे में काफ़ी पेरेंट्स हमसे पूछते हैं कि क्या ग्लूटेन फ्री डाइट या केसिन फ्री डाइट सभी बच्चों में देनी चाहिए। The answer is no, not every child would benefit from these diet exclusion, and it is very difficult uh, for the parents to comply with these kind of diets. तो जिस बच्चे में ऑटिज़म के साथ में कोई गट सिम्टम्स हैं, फूड इंटॉलरेंस हैं, गेहूं की चीज़ें खा के या डेयरी प्रोडक्ट खाने से आपको लगता है कि बच्चा को वॉमिटिंग आती है, पेट में दर्द होता है या किसी तरह की और एलर्जी हो जाती है, तो ये एक इशारा हो सकता है कि this is the child who can benefit from G F C F diet. तो हम बड़ा कस्टमाइज़ करके वो डाइट देते हैं। Not every child would need these kind of specific diet. There are some role of probiotics, but again not all children needs everything. So it needs to be analyzed uh, individually with the child, with the proper history from parents, and then we take a call कि बच्चे को कोई स्पेसिफिक डाइट थेरेपी की आवश्यकता है या नहीं है। इसके अलावा और बहुत सारी ऑल्टरनेटिव थेरेपी है। काफ़ी लोग स्टेम सेल थेरेपी के बारे में भी बात करते हैं, पूछते हैं, लेकिन अभी तक हमारे पास कोई ऐसा एविडेंस नहीं है, कोई ऐसी डिटेल स्टडी नहीं है मेडिकल साइंस में जो ठोक के ये बोले कि yes, stem cell therapy is the cure for autism. So we don't recommend actually as a blanket therapy. So they are all individual uh, cases. So depending upon what the cause is or, or if there is no cause, how the condition of the child is, we plan the therapy and the medicine. I hope आपको uh, ये वीडियो जो है uh, it would have cleared some concept of yours regarding autism and the uh, therapies. So if you have any questions, please put in the uh, comment box, and if you want to want me to discuss any particular uh, therapy in detail, we can do that. Purposefully, I am not going into the detail of each therapy because many people, they don't want to uh, go into the detail. So hopefully uh, this should help, and please share it with your uh, friends, particularly with the with the pa parents, you know, in the nuclear families, so that they, they are aware, you know, how to diagnose autism, and if it is diagnosed, let's not get completely scared. There are lots of things that can be done, and uh, we can make these children better. Thank you very much.